हेलो बच्चों, Blueprint Digital में आपका स्वागत है। मैं मोनिका, आपकी मैथ्स ट्यूटर। बच्चों, हम पढ़ रहे थे वृत्त के बारे में, जिसमें लास्ट लेक्चर में हमने बात की कि वृत्त क्या होता है, वृत्त की त्रिज्या क्या होती है, व्यास क्या होता है, वृत्त की परिधि टू पाई आर, क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, और इसके अलावा हमने वृत्त का चाप, दीर्घ चाप, लघु चाप, त्रिज्यखंड, दीर्घ त्रिज्यखंड, लघु त्रिज्यखंड, और इसके अलावा हमने वृत्तखंड के बारे में बात की। और हमने ये सीखा कि जो हमारा वृत्त है, वृत्त की अगर हम जीवा जो है, जीवा से केंद्र पर कोण को अंतरित करें तो उसमें आ, क्या संबंध होता है, जिसमें हमने प्रमेय भी सॉल्व की और हमारे सामने ये रिजल्ट निकल के आया कि अगर हम समान लंबाई की दो जीवाएँ लेंगे और उन दोनों जीवाओं से वृत्त के केंद्र पर कोण को अंतरित करेंगे तो वो जो दोनों कोण है वो आपस में कैसे होंगे, बराबर होंगे। बच्चों, आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कि जो वृत्त होता है, वृत्त में अगर कोई जीवा है और केंद्र से हम उस जीवा पर लंब डालें तो वो जो लंब है उस जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आई रिक्वेस्ट यू कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो बच्चों, हमारे पास प्रमेय है केंद्र से जीवा पर लंब से संबंधित प्रमेय है। प्रमेय का हमारे पास कथन है, एक वृत्त के केंद्र से एक जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित मतलब दो समान भाग में विभाजित करता है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, वृत्त बनाया। ये वृत्त का केंद्र ओ है। एक हमने इसमें जीवा ली, मान लेते हैं ये जीवा है हमारे पास ए बी। तो वृत्त के केंद्र से लंब डाला गया है ये, तो लंब का मतलब क्या है, ये बिल्कुल इसके लंबवत होगा, यानी कि यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनेगा, ये भी नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो हमसे ये पूछा गया है ये जो लंब है वो ए बी को दो बराबर भाग में बांटता है। अगर यहाँ पे बिंदु एन है तो ए एन बराबर होगा एन बी के। अब इसे हम प्रमेय की तरह करते हैं, तो हम क्या लिखते हैं उसमें सबसे पहले जो हमें दिया है, तो हमें दिया हुआ है ओ केंद्र का वृत्त और जीवा ए बी, और जीवा ए बी पर लंबवत है ओ एन, ये हमें इसमें दिया हुआ है। हमें सिद्ध क्या करना है, सिद्ध करना है कि ए एन बराबर होगा एन बी के। इसमें हम रचना कर लेते हैं। हमने क्या करेंगे, इस ओ को हम ए से मिला देते हैं और ओ को हम बी से मिला देते हैं। ओ ए और ओ बी को मिलाया, अब उपपत्ति अब उपपत्ति में हम देखते हैं हमारे पास क्या मिल गए, ये दो त्रिभुज मिल गए। कौन से त्रिभुज? ओ एन ए और ओ एन बी। और ये दोनों ही त्रिभुज कैसे हैं? समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज है क्योंकि ये कैसा है, इसके लंबवत है, नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है, इसमें भी इसमें भी। तो ये दोनों जो त्रिभुज है समकोण त्रिभुज है। अब इन दोनों त्रिभुज को अगर हम सर्वांगसम सिद्ध कर दें, इन दोनों त्रिभुज को अगर हम सर्वांगसम सिद्ध कर दें तो उससे हम ए एन को एन बी के बराबर सिद्ध कर सकते हैं। तो त्रिभुज ए एन ओ तथा त्रिभुज बी एन ओ में, अब आप इस त्रिभुज में और इस त्रिभुज में देखेंगे तो सबसे पहले तो जो ओ एन ए कोण है वो बराबर है कोण O N O N B के। ये कोण इस कोण के बराबर है और वो कितना है, नब्बे डिग्री है। तो एक कोण तो दोनों त्रिभुज में बराबर हो गया है। इसके अलावा जो ओ ए है वो ओ बी के बराबर होगा, ओ ए बराबर ओ बी होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये क्या है, वृत्त की त्रिज्या है, वृत्त की त्रिज्या है। क्योंकि केंद्र से परिधि पर आप कोई भी लंबाई खींचोगे तो वो क्या होती है, वृत्त की त्रिज्या होती है। तो ये ओ ए और ओ बी वृत्त की त्रिज्या है और वृत्त की त्रिज्या आपस में सारी बराबर होती है, तो ओ ए बराबर ओ बी हो गया। इसके अलावा इन दोनों त्रिभुज में जो ओ एन है वो दोनों त्रिभुज में कैसा है, उभयनिष्ठ भुजा है, उभयनिष्ठ भुजा है। तो दो भुजाएं बराबर हो गई है, एक कोण बराबर हो गया है, तो ये दोनों त्रिभुज कैसे हो गए, सर्वांगसम हो गए, भुजा कोण भुजा से। तो त्रिभुज ए एन ओ सर्वांगसम होगा त्रिभुज बी एन ओ के। अब जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो उन दोनों त्रिभुज की संगत भुजाएं आपस में बराबर होती है, उन दोनों त्रिभुज के संगत कोण भी आपस में बराबर होते हैं। तो ये ए एन भुजा है इस वाले त्रिभुज की और एन बी भुजा है दूसरे वाले त्रिभुज की, तो इसीलिए ए एन बराबर होगा एन बी के। यही हमें इसमें सिद्ध करना था। तो ये हमारे पास एक वृत्त है, वृत्त में एक जीवा है, केंद्र से हमने जीवा पर लंब डाला, तो केंद्र से जीवा पर डाला हुआ जो लंब होता है वो जीवा को समद्विभाजित करता है, मतलब दो समान भागों में विभाजित करता है। बच्चों अगली प्रमेय है हमारे पास, जिसमें पहले प्रमेय का क्या है, उल्टा है, विलोम है उसका। पहले प्रमेय में हमसे सिद्ध करवाया था कि ये जो लंब लंब भुजा है जो केंद्र से जीवा पर खींची गई है वो जीवा को समद्विभाजित करती है। लेकिन इसमें हमसे पूछा गया है कि जो ये भुजा हमने खींची है ये लंबवत है। लंबवत है मतलब क्या कि ये नब्बे डिग्री के कोण होंगे या नहीं होंगे। तो इसमें हमें दिया हुआ है कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा, तो इसमें हमें ये बता दिया है कि ए एन बराबर क्या होगा, एन बी होगा। रेखा जीवा पर लंब होती है। हमें क्या सिद्ध करना है कि ये जो रेखा है ये इस जीवा पर लंब है। तो लंब सिद्ध करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें दिखाना होगा कि कोण ओ एन ए और ओ एन बी क्या होंगे, नब्बे नब्बे डिग्री के होंगे। अब इसमें भी हम क्या करेंगे, इन दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम सिद्ध करेंगे पहले, और फिर इसमें हम रेखिक युग्म अभिग्रहित जो होती है हमारी जो एग्जाम होती है उसको लगाएंगे, जिससे हमारे ये कोण नब्बे डिग्री के सिद्ध हो जाएंगे। तो सबसे पहले बच्चों क्या लिखेंगे इसमें, जो हमें दिया हुआ है, दिया है ओ केंद्र का वृत्त, एक वृत्त दिया हुआ है जिसका जो आ, केंद्र है वो क्या है, ओ है। जीवा ए बी, जीवा ए बी दी हुई है और वो किस तरह से दी हुई है, ए एन बराबर एन बी। इसे मैं पहले समीकरण लिख देती हूँ, ठीक है। ये हमें दिया हुआ है पहले से कि जीवा को समद्विभाजित कर रही है वो, तो ए एन बराबर एन बी हमें दिया हुआ है। हमें सिद्ध क्या करना है इसमें, सिद्ध करना है कोण, आ, हमें ये सिद्ध करना है कि जो ओ एन है वो लंबवत होगी ए बी पर, या फिर हम क्या सिद्ध करेंगे इसमें, कोण ओ एन ए बराबर कोण ओ एन बी बराबर होगा नब्बे डिग्री। नब्बे डिग्री का होगा तभी तो हम उसको कहते हैं कि वो लंबवत है उस पर। अब रचना, रचना में हमने ओ ए और ओ बी, ओ को ए से मिलाया और ओ को बी से मिलाया। अब हमारे पास क्या बन गए, दो त्रिभुज मिल गए हमें, लेकिन हमें ये नहीं पता कि वो समकोण त्रिभुज है, हमें सिर्फ दो त्रिभुज मिले हैं। अब इन दोनों त्रिभुज को हम देखते हैं इसमें क्या क्या हम, हम आ, सिद्ध कर सकते हैं। तो त्रिभुज ओ एन ए तथा त्रिभुज ओ एन बी में, इन दोनों त्रिभुज में ओ ए बराबर होगी ओ बी के, ओ ए बराबर ओ बी, क्यों? क्योंकि ये वृत्त की त्रिज्याएं हैं, वृत्त की त्रिज्याएं हैं, तो इसलिए ये आपस में कैसी होंगी, बराबर होंगी। ए एन बराबर है एन बी के, ये हमें क्या है पहले से ही कथन में दिया हुआ है कि ये इसके बराबर है। इसके अलावा ओ एन जो है इसमें क्या है, वह उभयनिष्ठ भुजा है, उभयनिष्ठ भुजा है। तो दो भुजाएं बराबर हैं और तीनों ही भुजाएं बराबर हो गई है, तो तीनों भुजाएं हैं तो इसका मतलब क्या होगा, भुजा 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 से ये जो दोनों त्रिभुज है ये सर्वांगसम सिद्ध हो गए हैं। त्रिभुज ओ एन ए सर्वांगसम होगा त्रिभुज ओ एन बी के, किससे, भुजा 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 कसौटी से। अब जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है तो इनकी संगत भुजाएं और संगत कोण भी बराबर होंगे, ठीक है। तो आ, हम क्या लिख सकते हैं, कोण ओ एन ए बराबर होगा कोण ओ एन बी के, ये कोण इसके बराबर होगा, इसे हम समीकरण दो लिख देते हैं, ये कोण इसके बराबर होगा। अब हमारे पास एक और स्टेटमेंट है, ये एक और हमारे पास प्रॉपर्टी हमें पता है कि ये क्या है हमारे पास जो ए बी है पूरा, ये जो हमारे पास पूरा कोण है, जब हमारे पास इस तरह से कोण होता है ये कितना होता है 180 डिग्री, ठीक है। यानी कि इसे हम क्या कहेंगे, ये प्लस ये, ये हमारा रैखिक युग्म अभिग्रहित होगा। तो रैखिक युग्म अभिग्रहित से ये प्लस ये दोनों कितना होगा 180 डिग्री होगा, और ये दोनों आपस में बराबर है, तो हम बराबर वाला इसकी जगह ये लिख सकते हैं या इसकी जगह ये लिख सकते हैं, तो हमारे जो कोण है वो निकल के आ जाएगा। कोण ओ एन ए प्लस कोण ओ एन बी बराबर होगा 180 डिग्री, किससे, रैखिक युग्म अभिग्रहित से। रैखिक युग्म अभिग्रहित से ये दोनों बराबर हैं और दोनों का योग जो है वो 180 डिग्री है। तो समीकरण दो और तीन से, समीकरण दो व तीन से हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं, हम इसमें ये बराबर ये लिख लेते हैं, तो कोण ओ एन बी को प्लस प्लस हो जाएगा तो दो गुना हो जाएगा बराबर 180 डिग्री, यानी कि कोण ओ एन बी कितना हो जाएगा 90 डिग्री, 180 से दो गया। इसी तरह से कोण ओ एन ए वो भी कितना हो जाएगा 90 डिग्री। अब इसे हमने 90 डिग्री सिद्ध कर दिया तो इसका मतलब क्या हो गया है, इसका मतलब हो गया है कि ओ एन जो है वो लंबवत होगा ए बी पर। तो इस प्रमेय के लिए हमने क्या किया, इस प्रमेय के लिए हमने दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम सिद्ध कर दिया। सर्वांगसम सिद्ध करने के बाद ये हमारा रैखिक युग्म अभिग्रहित हमने इसमें लगाया कि दोनों कोणों का योग कितना होगा 180 डिग्री होगा, और सर्वांगसम है तो ये दोनों कोण आपस में बराबर होंगे। तो इन्हीं दोनों गुण से हमने ये सिद्ध कर दिया कि ओ एन जो है वो ए बी पर क्या होगा, लंबवत होगा, क्योंकि ये दोनों ही क्या कर रहे हैं, आ, ये और ये दोनों नब्बे नब्बे डिग्री के कोण हमारे होंगे।
बच्चों नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास कि तीन बिंदु से होकर जाने वाला वृत्त। अब तीन बिंदु कैसे? तीन बिंदु संरेखीय या असंरेखीय। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि संरेखीय क्या होते हैं और असंरेखीय क्या होते हैं। जैसे मैंने एक बस एक ही बिंदु लिया, ये एक बिंदु है, ठीक है, और दूसरी तरफ मैंने कोई दूसरा बिंदु लिया बी, तो मैंने इसको आपस में मिला दिया तो ये मुझे एक रेखा मिली और ये कैसी होगी, हमारी संरेख रेखा होगी। अब इसके अलावा मैं कोई यहाँ पे तीसरा बिंदु लूँ सी, इसे भी मिला दूँ तो ए बी सी ये भी क्या हो गए, संरेख। यानी कि एक ही रेखा पर जितने बिंदु होंगे वो कैसे होंगे, संरेखीय बिंदु होंगे। इसके अलावा इस बिंदु सी को मैं यहाँ ना लेके यहाँ पे ले लूँ सी, तो ये कैसे होंगे, असंरेख होंगे, क्योंकि ये इसकी रेखा पर नहीं है, ये अलग है, ठीक है। तो संरेख जो एक ही रेखा पर होंगे और असंरेख जो अलग-अलग होंगे, एक रेखा पर नहीं होंगे। सबसे पहले मैंने एक बिंदु लिया है, यहाँ पे ये एक बिंदु है, इसे मैंने मान लिया ए। तो इस बिंदु से, एक बिंदु से मैं कितने वृत्त खींच सकती हूँ, बहुत सारे खींच सकती हूँ। मैंने यहाँ से लेके इधर को खींच दिया ये वृत्त, फिर इस तरह से इस तरह से वृत्त खींच लिया, ये इस तरह से वृत्त खींच लिया, इस तरह से खींच लिया, और भी वृत्त खींचे जा सकते हैं, थोड़ा छोटा खींचा जा सकता है इस तरह से। तो एक बिंदु से हम बहुत सारे वृत्त खींच सकते हैं और ये सारे वृत्त उसी एक जो सेम बिंदु है उसी से होकर जा रहे हैं। इसके अलावा अगर दो बिंदु लूँ, एक यहाँ पे बिंदु ए लिया और यहाँ पे बिंदु बी लिया, तो दो बिंदु से होकर जाने वाले वृत्त भी हम खींच सकते हैं। जैसे मैंने ये वाला वृत्त खींचा, फिर एक इधर वाला खींच दिया, फिर ये खींच दिया। आप इसके अलावा और भी वृत्त खींच सकते हो जिनकी आकृति छोटी या बड़ी होगी। तो हम दो बिंदु से होकर जाने वाले वृत्त भी खींच पा रहे हैं। अब हम देखते हैं कि तीन बिंदु से होकर जाने वाला वृत्त। तो अगर मैंने ये ए बी सी ये तीन बिंदु लिए हैं और ये कैसे संरेखीय बिंदु है, तो ये मैंने यहाँ पे वृत्त खींचा तो ये दो बिंदु से जा रहा है, तीन से नहीं जा रहा है। अगर मैं इस तरह से वृत्त खींचूंगी ऐसे होता हुआ तो भी वो ए और सी से जाएगा, बी से नहीं जाएगा। या फिर मैं इधर की तरफ को वृत्त खींचती हूँ तो वो बी और सी से जाएगा, ए से नहीं जाएगा। तो हमारे पास एक बात ये निकल के आई है कि अगर तीन बिंदु संरेखीय हैं तो हम उस पर वृत्त नहीं खींच सकते, मतलब ऐसा वृत्त जो तीनों बिंदुओं से होकर जा रहा हो। तो संरेखीय बिंदुओं से तो तीन संरेखीय बिंदुओं पर तो हम वृत्त नहीं खींच सकते, लेकिन क्या अगर बिंदु असंरेखीय हो तो हम उस पर वृत्त खींच सकते हैं? तो हम उस पर ट्राई करेंगे तो देखते हैं। एक हमने बिंदु यहाँ पे लिया, एक यहाँ लिया और एक यहाँ लिया, तो इन तीन बिंदुओं से होकर जाने वाला वृत्त जो है वो खींचा जा सकता है।
तो हम तीन बिंदु से होकर जाने वाला वृत्त खींच सकते हैं अगर वो बिंदु कैसे हो, असंरेखीय बिंदु हो। तो इस टॉपिक में हम इसी के बारे में पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड पहले हम एक प्रमेय को हल करेंगे। बच्चों, इस पर आधारित हमारे पास एक प्रमेय है जिसमें हमारे पास कथन है कि तीन दिए गए असंरेखीय बिंदुओं द्वारा होकर एक और केवल एक ही वृत्त खींचा जा सकता है। ये हमें इसमें सिद्ध करना है। तो हम इसे कैसे करेंगे? सबसे पहले हम इसमें लिखते हैं जो हमें दिया हुआ है इसमें। तो दिया है तीन असंरेखी बिंदु। तीन असंरेखी बिंदु हमें इसमें दिए हुए हैं कौन कौन से? ए, बी व सी। ठीक है, तो हमने ये लिख दिया है, असंरेखी हमने बना दी, बिंदु ए हमने यहाँ लिया है, बी हमने यहाँ लिया है और सी हमने यहाँ लिया है। तो तीनों क्या है, असंरेखी हो गए, एक ही रेखा पर नहीं है। फिर हमें इसमें क्या करना है, हमें इसमें सिद्ध करना है, सिद्ध करना है बिंदु ए, बी व सी से एक ही वृत्त खींचा जा सकता है, एक ही वृत्त खींचा जा सकता है, ये हमें इसमें सिद्ध करना है। अब हम रचना क्या करेंगे इसमें, रचना रचना हम ये करेंगे इसमें कि जैसे हमने ये बिंदु ए है और ए और बी का हम लंब समद्विभाजक खींचेंगे। तो प्रकार की मदद से हम इस बिंदु पे यहाँ पे ऐसे कट लगाएंगे, फिर इसमें ऐसे कट लगाएंगे, फिर इसको आपस में इधर और इधर, फिर इसे हम आपस में मिला देंगे। तो ये क्या होगा, हमारा ए बी का लंब समद्विभाजक होगा। ठीक है, और लंब समद्विभाजक क्या करता है, लंब समद्विभाजक हमने पढ़ा था, लंब मतलब नब्बे डिग्री का कोण बनाता है इस पर। इसी तरह से बी सी का भी हम लंब समद्विभाजक खींचेंगे, बिंदु बी से हम प्रकार से इधर भी और इधर भी निशान लगाएंगे और सी से भी लगाएंगे, फिर उसे आपस में हम मिला देंगे। और फिर इन दो लंब समद्विभाजक को हम आपस में जब मिलाएंगे तो वो बिंदु ओ पर मिलेंगे और इनकी जो लंबाई है वो आपस में कैसी होगी, बराबर होगी। इसके अलावा रचना में हम क्या करेंगे, बिंदु ए व बी से, ए व बी तथा बी व सी का लंब समद्विभाजक खींचे, लंब समद्विभाजक खींचा। अब उपपत्ति पहले हम इसमें देखते हैं, ये इसका लंब समद्विभाजक है, लंब समद्विभाजक है तो ओ ए बराबर ओ बी का होगा, ओ ए बराबर क्या होगा, ओ बी होगा। इसे हम पहले समीकरण लिख देंगे। ठीक है, हमने बिंदु ए से बी से क्या करा, लंब समद्विभाजक खींचा। तो और ये जो बिंदु यहाँ पे आके मिल रहा है ओ, ओ एक तरह से हमारा क्या होगा, जो भी हम वृत्त खींचेंगे उसका केंद्र होगा। इसी तरह से हमने इसका भी खींचा तो ये क्या होगा हमारा, ओ बी बराबर होगा ओ सी के। ये समीकरण दो होगा। ओ ए बराबर ओ बी और ओ बी बराबर ओ सी, और ये दोनों ही हमारे किस पे मिल रहे हैं, बिंदु ओ पर मिल रहे हैं। अब समीकरण एक और दो से, समीकरण एक व दो से ओ बी बराबर ओ सी बर, ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी हो गया, ये बराबर इसके बराबर ये हो गया है। तो ये एक तरह से क्या खींची है, ये हमारी उस वृत्त की, जो भी हम वृत्त खींचेंगे उसकी त्रिज्याएं होंगी। अब आप वृत्त कैसे खींचोगे, प्रकार लेंगे, प्रकार का जो केंद्र है हम यहाँ पे रखेंगे और उस प्रकार से बिंदु सी, बी और ए से होते हुए ऐसे ही परिधि बनाते हुए एक वृत्त खींच लेंगे। तो इससे हमारा क्या सिद्ध होता है, इससे हमारा ये सिद्ध होता है कि ये जो हमारे तीन असंरेखीय बिंदु है इससे होकर केवल एक ही वृत्त खींचा जा सकता है। और उससे पहले हमने इसमें जो ओ ए, ओ बी और ओ सी है उन तीनों त्रिज्याओं को आपस में बराबर सिद्ध कर दिया है। ठीक है, इसीलिए तीन असंरेखी, तीन असंरेखी बिंदु से केवल एक ही वृत्त खींचा जा सकता है। इसके अलावा आप इसमें कोई भी और वृत्त नहीं खींच सकते, सिर्फ एक ही वृत्त इस पे बनेगा। तो बच्चों अभी तक जो हमने इस लेक्चर में सीखा उससे हमारे पास कुछ बिंदु निकल के ये आए कि आ, दो अलग-अलग वृत्त एक दूसरे को दो से अधिक बिंदुओं पर प्रतिच्छेद नहीं करते। इसका मतलब ये है, जैसे मैंने दो वृत्त लिए तो अगर ये आपस में प्रतिच्छेद करेंगे तो बस दो ही बिंदु पर करेंगे, दो से ज़्यादा बिंदु पर वो एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगे। ठीक है, तीन असंरेखी बिंदु से होकर जाने वाला केवल एक ही वृत्त खींचा जा सकता है। अगर हमारे पास ये एक बिंदु है बी और सी, तो इन तीन बिंदुओं से होकर जाने वाला सिर्फ क्या होगा, एक ही वृत्त, एक ही वृत्त जो है वो खींचा जाएगा। यहाँ पे हम बिंदु सी ले लेते हैं और यहाँ पे ए, और ये कैसे बिंदु होंगे, असंरेखी होंगे। और अगर वो रेखीय होंगे, ठीक है, संरेखी होंगे, असंरेखी ना होकर संरेखी होंगे, तो हम उसमें तीनों से अगर जा रहा है तो ऐसा कोई वृत्त नहीं बना सकते। इसके अलावा एक वृत्त के केंद्र से एक जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। ये हमारा वृत्त है, हमने एक जीवा ली ए बी, इसका जो केंद्र है इससे हमने लंब डाला ओ एन, तो ए एन बराबर होता है एन बी के, यानी कि ये इसके बराबर होगा। इसका मतलब जो लंब है वो जीवा को समान दो भागों में बांट देता है। बच्चों आज के लेक्चर में हम इतना ही करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे कि एक ही वृत्त में दो जीवाएं और केंद्र से उनकी दूरी हम कैसे निकालेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.